हेलो स्टुदेंट आज हम लोग अपने इस कलासे बच्चों यह सैकेंड यह का जो आपका फर्स पेपर आहार रों पोशण का है उस पेपर पाज हम लोग कांटीनियू करेंगे पिसली इस आहार रों पोशण के पेपर में गोजन पकानी की विद्यों के वारे में देखा था क भोजन पकाने के कि विद्यों होती है और भोजन की प्रकार से हम लोग पका सकते है क्योंकि भोजन या हम घोंड़ करते हैं सबसे मुंख ख़कता इस पास्ति-उंट क्यों यहां सामिवा सबकर में अगर आहार में पूरी तरह से सामिष पाई अदनल अगर है अगर भोजन कर रहे हैं उस्कीक उशक तरफ काने के बाद नहीं रहते हैं ऊशत को खाने का कोई जादा और अउद्धा इसलिए यह आवश्चक होता है काम भोजन को पकाने की बिभीं ट कार की विद्यों के बारे में उसी आधार से उस पोपका जैसे उसके पोश्टिक तर तो कम से कम मात्रा में नुक्सान हो या उनकी मात्रा में कमी आए और अधिक से अधिक पोश्चक तर तो हम रहन कर सके तो पिछली क्लासे बच्चों में बताया था कि भूजट को हम चार विडियों से पका सकते हैं में पहला थापका से जल द्वारा उठार कि हावादवारा वास्प द्वारा गैसे बिल्ध की जो चार्प्रकार की विदिय कोörव हो जोजन पाकाने के इन चार्फ्रकार की विडियों में αम लोग पका के अपने बिविन भोज़ई काड़ 역ू को पकाते हैं और अंस को भ्रहन क बचों जब आज से बहुत पहले आधिम काल में जब आग का विस्कार नहीं था तो जो उस समय की जन जाती है या लोग भोजन को या फिर कच्छे मांस के रूप में अफल फूल से अपने आहर को ग्रहन करते थे लेकिन जब अगनी का विस्कार हुआ उसके बास से हम लोगों क बग लेकिन जब तक अगनी का विस्कार में अपन करते थे लेकिन अगनी का विसकार के जाना करते हम पुआ है और अगनी का विस्कार के वा पोजन को पकारना श्टार्ट किया और उसको अम लोगों को काफी मदद हुई तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जल की जल ने जो पोजन को पकारने के विधी में अम लोग नहीं बताया तो बालना ख़दकुना श्टेडीम तरह से इम लोग कई प्रकार से पोजन को उबाल के अलु कंदा मूल यह ज chips जाते सत्रिषे जाते से इसे घौनी का यूझ करने कि चावल क्यों जाते हैं इसने हुआते हैं कि ने थे, तNaज हम लोगों करेड़ी में को हबता हैं कि नाए तेयं को चावल है घर गवicana का वर ग्डाल का थैसा उसे आज मैं कि लिग से वीधार या बूजन परकार को बनाया जाता है यह बात थे भोजन पकाने की विदिया और आज का चैक्टर में हम लोग देखेंगे बच्चो कि जो हमारे भोजन के पोशक मुल्द है हम तो भोजन को पकाना जानगे कि कित कि विदियों से भोजन को पकाएंगे और उनका हम यूज करेंगे लेकिन कुछ बात होती है कि कुछ भोजन के जो पौशक कत्व है उनको बढ़ाने की क्या भीदिय हो सकती जैसे आप नौर्मल डायट लोगा हो लेकिन अगर हमें कोई जानकारी हो में ग्यान में उस भोजन में हम पोशक कत्व को बढ़ाके भी गरण कर सकते यानि कि उसको पूश्रक मुल्य को बढ़ा के अधिक पोश्रक नुट्रिंशन बनाके बुश्रक को रहन कर सकते हैं क्यां है जो हम लोगों के जो पोशक तत्तों ले अपको पहले इस क्लास में बताए तबैको की छे पोशक तत्तों जो होते हमारे प्रोटीन कार्भोहडेड वसा थोर्म कार्य बिटामीन इस इनी ही छे पोशक तत्तों को ही scholars को अपने बंदार्थо में शामिल करते द्यानि क्य करते हैं तो आज हम लोग अपनी क्लास में सबसे पहले देखेंगे कि पोशक मुल्य जोड़ की बढ़ाने की क्या मैठेड हो सकते क्या तरीके हो शकते कि मारे पोशक मुल्य बढ़ जाए तो सबसे पहले बात कर लेते हैं होज पदार्थों के मिश्रण विधी वारा ठीक है यानि कि मिश्रण विधी भोजी पदार्थों का जो मिश्रण विधी होती है उसके बारा भी हम अपने भोजी पदार्थों के पोशक मुल्य को बढ़ा सकते मिश्रण करके एक आहर को दूसरे आहर के साथ मर्ज करके उसके साथ उसकी वैलू को मिला के हम लोग उसके पोशक तो ब्रित्ता में वृत्य हिर्षी आपलगते विर्वाट्त क्या दीन के मिक्सव कर देंगे विर्वागते हैं आजानी है तो दोनों के विर पॉष्क भाद मुल्येते हैं और अशामिए होती है कभी कभी होता है कि किके कोई नहीं पसंद होती है बच्चों हमेशा किसी चीज के लिए करते हैं, तो उसके जो पालक की न्यूट्रियन वैलू होगे वो ताल में आ जाएंगे उससे उसके पोशक तक तो ताल में प्रोटीन और आयरेम की मातरा को मिक्स अप कर सकते हैं, तो इस तरह से पालक की पोशक तक होगे आपको दाल के पालक पनीर की बात अगर बच्चे पालक नहीं खाते हैं, बहुत लोग पालक की प्यूरी में अगर हम पनीर की मातरा को मिलाते हैं तो आगन और आपकी पनीर तो इस तरह से जो एक चीज किसी को डिसलाई के नहीं पसंद उसको दूसरे के साथ मिक्स अप करके हम उसके लोग रागी जैसे आपका यह गया चना चना रागी तो सोयावीव इन सभी के जो आटे अगर इन सभी यह सब को हम लोग एक साथ पीस मतलब इनके आटे को यूज करते तो बच्चे या कोई वे नॉर्मली सभी लोग इसकी रोटी यो खाना पढ़े पसंद नहीं करते नही समय में आता होने तो अगर हम kayला के अधिक मातरा में अभी में आधिक मातर हो चना रागी त्यूर्थिक संड़र करे गयं भाष अब नहीं का भाष में को एंपने डहां के इनसे लोग यह रह। हुछ जाएा पनी मरूपकर पये जाती चना रागी में धिटी, वें द प्रोटीञ प्रोटीन के साधर अगर हम 10 ग्राम स्वाइविन यूज़ करते हैं तो आपको 42 ग्राम तक प्रोटीन की प्रापती हो जाती है और ये दूर हूं दूर से बने घाको काफ़ी लूएस्ट कास्ट में आपको सोअ बिटामींस की प्राप्ति हो जाते हैं तो हम इस भीतों के त्वात के कम भजैर में वह अगर यूज करें इस चीज़ों को अगर प्लस यहूं के इस एक 100 को ऑल्य हो कि आठेम तो तो थोड़ा थोड़ा कैल्कुलेट करके अगर हम इसको पीस पीस्ते हैं और उसका यूज करते हैं तो हम उन सारे चीजों की ट्रापती हो जाएगी जो सिंपले गेमों के रोटियों से में नहीं प्रापती है तो यह होता है कि पोश्टिक तत्व बढ़ाने में कि हम एक द सांविच आप यह तो यह दो तो फिर इन पनीर पराठा लूप में पनीर टिक्की रूप में यूज करते हैं तो मिश्रण करते हैं तो उसके पोश्टिक तत्व बढ़ने के समभावना हो जाती है अक्सरा हम नें गहें दाल करते हैं तो जो हमारी दाल होती है हुस्में प्र सारे विटामिन्स और प्रूटीन की प्रापती पोशकती तो इस प्रकार थोड़ा सा अपना कैलकूलेशन करके अपने अपने आपको विचार करके अगर हम मिश्रण विधी द्वारा पोश्टिक तत्तों को बनाने की विधियों का ग्यान करें तो हमारे भोज़िपदार्थो में बिभीनप्रकार के पुष्टिक तत्तु इस पहला था भोज बदार्थों कि मिश्रम विधि हम अपने पोश्टक मूलें बढ़ाने की विधिया अब बाताती है अंकुरी करल दिंवारा की हम अपने अपने पोश्टिक तत्तों में कोश्ट्थ snail किस प्रकार प Kook बढ़ा इनने प्रोसेस्सिंग अंकुर से निकलाते हैं हमार को इनके पोशक कद्वान काफी मात्रा में बढ़ाते हैं लोगो को बताइए तो बताइगे कि जो की मात्रा इसको हम लोगों को बैचो डेली अहार में घ्रहन करना पड़ता है क्योंकि यह बिटाविन नहीं स्टोर के रूप में यजय कुल अंकूरी अनार्च पर्ड़ ऊंपने विटामी तो हमी उबता है क्योंकि चना मूंग ये स्वाइबी रूप में यूज करते हैं तो एक पूरण पीदी गारा कोशप मूल को बढ़ाया जा सकता है को बात कर लेटेंगे भाउंदी लेगारा में दोल्तने की सिर्वन प्रण पीदी गारा ही शच्छ फड्य होता है उसके को थानि तो बढ़ाने काफी मदद करते तो तो सरक्राव सरकराईध है यहांट सरक्राव DR ohm तो उन चीजों में कुछ समय के लिए आप उनको रख देते हैं तो उसमें खमीर उत्पर हो जाता है अगर हम आटा मड़ा हुआ रखते हैं थोड़ी जर्की लिए सुबह कसा तो फूल जाता है क्षमीर के काटा मरत कंषित आपना लिए सुजी प्रक्राइब तो फ्रक्रिया घ्रक के स्टें जिसने ऊसमें खमीर कि मात्रा की निया हम और भी आटे को यूज़ेंगे वारा वनवाई अपने पंफ। जुढ कर शालेस吗 नास्ते में आहर में जो भी यूजर नान सितका इडली में अपने चावल और दूजर की मात्रा को पीचते हैं फिर उसको कुछ समय के लिए रख देते हैं क्यों कि जब उसमें की मात्रा डबलप हो जाती है तो फिर हम उस इडली को बनाते हैं बोशा हो गया ढुकला हो गया इन सारी चीजों को हम लोग इस किस रूप में करते हैं खमीरी करण की विधि द्वारा तो उसके पोशक तत्थों बढ़ने में मदद मिलती है बच्छो कोई भी आहारों उसको बनाने से जादा उसमें यह देखना होता है कि हम उसको किस विधि स बनाएं कि उसके पोशक तत्तों में कई मत्रा में विधियों कमी तो होगी कि जब किसी भी आहारों को बनाते हैं जब आज पे पकते हैं जब आज पे पकाते हैं तो उसके पोशक मुल्य नष्ट होते हैं लेकिन हम इस बात का ध्यान रखना होता है कि उसके जो पोशक मुल् पर आजिए हो इस सूक्ता करकिने चाहिए सकते cał फ्यम करें करका आड़ेए पर पानीअ आज़ें दूद्धोर पोशक तत्यों वह भी आपको राप्तों पहुचाएंगे जैसे मुझे मेकाने से पहले हम दाल रहे हैं चाओ लोगों कुछ तेर के लिए भूगोते हैं तो बहुत से घर में गड़ियां उस चाओ लिए पानी को भूगोती हैं फिर उनकाल देती हैं वेश्ट कर देती हैं ले को उसी पानी का यूज कर कि उस पोशक तत्तों को बनाना चाहिए तो अहार बनाने के भूऑ़जन पकाने के हुई चार बीदिया हैं हुई चार वीदियों का लिए अलग-अलग तरिके से कर सकते हैं उबालने के विध्री के जब हम यूज करते वच्चों तो उसमें जो भ होती यह ध्यान होना चाहिए कि कम से कम पोशक तक नश्ट कर सके और उसका अहानर पर सामिल कर सके तो हम लोगों ने अंकुरे कड़ विधी भी देखी अब बात कर लेते हैं पार्चिंग विधी वारा ठीक है पार्चिंग विधी क्या होती है इसमें इसके भोजन के पोशक इसमें चावल मक्का चना मतर को तेज आज पर बुमे जाता है तो जो इसके चना होगे आप चावल में आपके अपके पोशक तक तो हैं वह आपको अधिज उतनी मात्र में मिलेंगे क्योंकि ज्यादा नश्ट नहीं हो पाएंगे उस समय तक तो पार्चिंग विधी का और इनके बुनिवे जो ही आइटम होंगे आपके चावल या कुछ इनमें आप प्याज नहीं मतलब जो भी चीज उसमें नमक मिश्रान के उसको एक जो मिश्र बनता है उसको हम लोग यूज करते हैं एक अपने स्नेक्स के रूप में या बाहर या मार्केट में यूज कर सकते नमकीन के रूप में तो जो आपके कोशिक तर उसमें आपके प्रित्थी हो जाती है अब बात कर लेते हैं पकाने की उत्तम विधी द्वारा यह तो हम लोगों ने पढ़ी कीजिए लेकिन नॉर्मली बहुत से घरों की लड़ियों को या जो भी है उनको यह एक जो आपका किताबी ग्यान है उनको नहीं मिलता कि कैसे क्या करते हैं तो जो जल हवा वास्प की विधी है उसी विधी का यूज करके भी हम अपने पोशक मत तक्तो के मुलियों को कैसे बढ़ाएं और विधीयों को उसके काँ बिधी कि कर सकें टो में अधर हम पकाने की उत्ताब्ली दव्यात 오래ए जल वारा जब हम पास यह ज़ो ज़ोगे है जबिग मिल इंगि दरना कालश कि दीके मुल करना तो कि मईंके उस समय आपको जितनी मात्रा की वसा की जरूथ है उतनी ही आधा का यूज तलने के लिए जली वशा का यूज बारबार हमें नहीं करना चाहिए तो एक इसमें देख्शन होता है जो हमारे अहर हो anesthos ली बना देता है जैसे उस्प के पोशक तर तो बने रह सकते हैं तो हमें अपने भोजन में विभिन ट्रकार की वीधियों का प्रयोग करके उनके आहार को मतलब आहार में पोशक मूले जो उनकी ब्रित्री में मदद करते हैं और असानी समय उस चीज का यूज करना चाहिए वास्प के वीधित वास्प के वीधि का यूज हमें उनमें करना चाहिए कि जल वास्प और हवा के दौरा जो भी पोशक तर्थों को बनाते हैं या उस चीजों करते हैं तो सबसे पहले मुलोने कि भोज पदार्थों के मिश्ण की वीधित दौरा अपने पोशक तर्थों को कैसे बढ़ा सकते दूसरा में दिखा अंखुरर करण की वीधि दौरा फिर खमीरी करण पार्चीन और पकाने की उत्तम वीधि दौरा पकाने की उत्तम वीधि में बच्चों हम लोग जैसे मार के चावल का पिरोग करना चाहिए क्योंकि चावल कमार में नहीं फेकना चाहिए वो हमारे जो को पनीर की बात हमने बताई कि पनीर का जब हमने बनाया घर में उसके पानीक हम यूज कर सकते उसके पानीक मों को बेष्ट रूप में नहीं पेकना चाहिए तो प्रचावल स्वयवीन चना उत्यादी को एक साथ गिरू के साथ पीस वाके उसकी रोटियू का यूज करना अच्छा बना सकते हम लोगों को कम से कम वशा का प्रोग करना चाहिए और अधिक से अधिक अधिक आधी उगली हुए या फिर अर्ध कच्छी रूप में भी सब्सक्राइब करना चाहिए सब्सक्राइब को बहुत ज्यादा पकाने से जो उसके पोशक करते होते हो नश्ट जाते हैं, अकसर पालग क्यूश हम लोग करते हैं तो बहुत ज्यादा उसको कूप कर और जिसके उसके पोशक तत्व काफी मात्रा में नश्ट हो जाते हैं अधिक पैल किन किन विद्यों से हम लोग बढ़ा सकते हैं और उसका यूज हम लोग कर सकते हैं क्योंकि वजो भोजन मन उसको जीवित रने के लिए सबसे मूल भूत आउशकता होती है भोजन के द्वारा ही हमें सक्ति मिलती है उर्जा मिलती है और हम अपने काड़े को करते हैं यह भोजन की द्वारा जो में पोशक तक तक तो मिलते हैं वही हमें बिमारियों से भीम प्रकार के लोगों से संक्रमर से वाइरस से हमें बचाते हैं तो यह बहुत ही आउशक हो जाता है विच्चो कि हम अपने भोजन को अपने आहार को इस जिससे हम रोगों से नए नए संक्रमर रोगों से बचे और अपना जीवन अच्छी प्रकार से जी सके क्योंकि बच्चो एक स्वस्त सरीर में ही अगर हम अधिकतर विमारी रहेंगे तो हमारा किसी कार्य में नहीं लगता और सबसे ज्यादा जरूरी होता हमें अपने आहार प कि हम कम आहार भी लें तो हमके वो सारे पोशक तक्तों की प्राप्ति हो जा जितनी हमें अपने सरीर के लिए अपने कार के रुसारा में अपनी रिक्वार्मेंट होती है तो इसी इसी क्रम में यह बात थी कि हम अपने आहार के पोशक तक्तों को कैसे बढ़ा सकते और उसका आपने बोजन में हम यूज कर सकते हैं तो बच्चों आज की क्लास की लिए इतना ही करते हैं हम लोग अपने नेक्ष क्लास में ने टॉपिक के साथ मिलेंगे आज की लिए इतना ही थैंक यू